साथियों नमस्कार। इस समय मुजफ्फरनगर ज़िले में मीरापुर विधानसभा के उपचुनाव की चर्चाएँ चल रही हैं। असल में लोकसभा चुनाव 2024 में मीरापुर विधानसभा के विधायक चंदन चौहान बिजनौर लोकसभा सीट से सांसद चुने गए। उनके सांसद बनने के बाद यह सीट खाली हुई है और अब यहाँ उपचुनाव की प्रक्रिया चल रही है। रालोद ने मिथिलेश पाल को चुनाव मैदान में उतारा है। समाजवादी पार्टी ने सुम्बुल राणा को टिकट दिया है। सुम्बुल राणा कादिर राणा पूर्व सांसद की पुत्र वधु हैं। बहुजन समाजवादी पार्टी से शाह नज़र चुनाव लड़ रहे हैं और आज़ाद समाज पार्टी से जाहिद हुसैन प्रत्याशी हैं। असल में मोरना और मीरापुर विधानसभा सीट का इतिहास बेहद पुराना है, गौरवशाली इतिहास है। इसी सीट से जीते लोग कई बार प्रदेश की सरकार में मंत्री भी बने हैं। इनमें डिप्टी सीएम रहे नारायण सिंह हैं, पूर्व मंत्री सईदुज्जमां हैं और राजपाल सैनी को भी मंत्री बनाया गया था। इसी विधानसभा सीट से सबसे पहला जो चुनाव हुआ उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ। उन्नीस सौ सड़सठ में राजेंद्र दत्त त्यागी जी विधायक बने थे, कांग्रेस के बड़े नेता थे, तीन बार विधायक रहे जिले से। एक उपचुनाव में, एक चुनाव में वह जरूर हारे खतौली सीट से। आज हम उनके घर पहुंचे हैं। उनके बेटे हैं आनंद प्रकाश त्यागी जी, कांग्रेस के बड़े नेता रहे हैं। तीन चुनाव राजेंद्र आनंद प्रकाश त्यागी जी ने भी लड़े हैं, लेकिन अलग अलग समीकरण की वजह से वह हार गए। तो हम आनंद प्रकाश त्यागी जी से आपकी मुलाकात कराएंगे। जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है जी।
धन्यवाद जी आपका।
जी जी। तो उन्नीस सौ सड़सठ में राजेंद्र जी चुनाव लड़े थे, उस चुनाव की कुछ यादें और टिकट की कुछ बातें बताइए हमें।
उन्नीस सौ सड़सठ में जो चुनाव हुआ था उस वक्त जाति बिरादरी का बड़ा वर्चस्व रहता था, अब भी है तब भी था। उनके मुकाबले पर दो दिग्गज बिरादरी जो हिंदुओं में है हमारे यहाँ पर, एक जाट कम्युनिटी जो है दस प्रतिशत हैं और जो यहाँ डोमिनेट करते हैं, उस पार्टी से यहाँ पर धीर सिंह शास्त्री कम्युनिस्ट पार्टी के दिग्गज नेता, भोका रेड्डी के वहाँ के ककरौली के रहने वाले थे, वो उनके सामने थे। और दूसरे प्रत्याशी गुर्जर समाज के स्तंभ और बहुत बड़े मजबूत आदमी, उनका शुभ नाम था धीर धर्म सिंह जी, वो सिसोना के रहने वाले थे। और आपको साथियों याद होगा जो नारायण सिंह जी जो उप मुख्यमंत्री रहे, जिनका लड़का चंदन सिंह, उनका लड़का संजय और उनका पौत्र चंदन चौहान आज इनसे मीरापुर से या मोरना के विधायक रहे हैं। ये नारायण सिंह के दामाद भी बहनोई थे। तो चुनाव बड़ा संघर्ष का हुआ था और हमारे पिताजी, मेरे ध्यान है, चार सौ निन्यानवे शायद फोर नाइन नाइन इतनी वोटों से चुनाव को जीते थे। तो उन दिनों मेरे ठीक याद है कि चुनाव बहुत सस्ता होता था।
जी।
ये दो या तीन गाड़ियों से चुनाव लड़ लिया जाता था और पचास या साठ रुपये में एक गाड़ी किराए पर हो जाया करती थी। तो उस चुनाव में हमारी जीत का सबसे बड़ा कारण ये रहा कि जितने भी मोरना या मीरापुर कह दो, कॉन्स्टिट्यूंसी का दिग्गज मुसलमान था, स्पेशली झोजा, वो सब उनके साथ था। बड़ा संघर्षपूर्ण चुनाव रहा था और लेकिन उसके बावजूद भी आपस में इतना मनमुटाव नहीं रहता था कैंडिडेट्स में और बहुत ही सौहार्दपूर्ण वातावरण में चुनाव हुआ था।
जी।
और
तो चुनाव प्रचार में कौन कौन से बड़े नेता आए थे?
देखो जी, ये तो मैं ठीक से नहीं कह सकता इस वक्त, मेरे याद नहीं, लेकिन उन दिनों कांग्रेस में कमलापति त्रिपाठी, सी बी गुप्ता, हेमवती नंदन बहुगुणा, बनारसी दास जी, ये इम्पोर्टेंट नेता हुआ करते थे। निश्चित रूप से उन दिनों भी ग्रुप तो दो थे। एक ग्रुप तो आप कह लें कि सी बी गुप्ता, बनारसी दास, कैलाश प्रकाश और केशव गुप्ता जी वगैरह का हुआ करता था। दूसरा ग्रुप संपूर्णानंद, कमलापति त्रिपाठी, हेमवती नंदन बहुगुणा, इन लोगों का हुआ करता था। तो मैं संकोच नहीं करूँगा कहने में कि हमारे पिताजी यद्यपि वो उसके कमलापति ग्रुप में थे, लेकिन उनको सबका ही सहयोग और आशीर्वाद प्राप्त था। इसी संदर्भ में एक बात और कहूँ, उसके बाद जो सिक्स
जी। तो उनका उन्नीस सौ बासठ का जो चुनाव का टिकट कट गया था उन्नीस सौ बासठ का, वो क्या किस्सा था?
हाँ। उन्नीस सौ बासठ का वो बड़ा रोचक किस्सा था। आपको जानकर खुशी होगी कि उन दिनों हमारे प्रभारी श्री लाल बहादुर शास्त्री जी थे, सी बी गुप्ता मुख्यमंत्री थे और अजीत प्रसाद जैन प्रदेश अध्यक्ष थे कांग्रेस के। हमारे पिताजी कमलापति त्रिपाठी गुट से बिलोंग करते थे, उसमें संपूर्णानंद जी और बहुगुणा जी हुआ करते थे। तो फॉर्चुनेटली मुख्यमंत्री सी बी गुप्ता जी भी और प्रदेश अध्यक्ष अजीत प्रसाद जैन जी भी, वो एक ही ग्रुप के थे दोनों। वो हमारे पिताजी के खिलाफ थे क्योंकि ये संपूर्णानंद और कमलापति त्रिपाठी ग्रुप से बिलोंग करते थे।
तो जब ये संघर्ष चला टिकट का तो लाल बहादुर शास्त्री ने हमारे पिताजी से कहा, भाई त्यागी जी, आप आदमी तो बहुत अच्छे हैं, लेकिन प्रदेश अध्यक्ष और मुख्यमंत्री दोनों खिलाफ हैं और तुम्हारा टिकट कटने जा रहा है। तो उन दिनों मेरा याद है, कमलापति त्रिपाठी जी ने सीपी गुप्ता जी से ये कहा कि भाई तुम हमारे ग्रुप को चार टिकट कम कर दो, लेकिन राजेंद्र दत्त को टिकट दे दो। तो सीपी गुप्ता जी ने ये कहा, भाई कमलापति जी सुनो, आप चार टिकट अपने ग्रुप को ज़्यादा दिला दो, लेकिन राजेंद्र दत्त जी का टिकट नहीं। तो ऐसे हार्ड लाइनर वो लोग हुआ करते थे, ऐसी निष्ठा उनकी अपने ग्रुप में हुआ करती थी।
जी।
एक रोचक किस्सा मैं अगर आप कहीं और बता दूँ, सिक्सटी नाइन में कुछ लोग चले गए पुरानी ओल्ड कांग्रेस में, कुछ चले गए वीरेंद्र वर्मा वगैरह जी उनके चरण सिंह जी के साथ।
जी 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 जी। जी। जी जी।
तो सारे टिकट, आपको ताज्जुब होगा कि हमारे पिताजी के से संपर्क और उनके परामर्श से दिए गए सिक्सटी नाइन में।
जी। जी जी।
बहुत बड़ी बात है, उन दिनों कांग्रेस के अध्यक्ष भी थे, वो लगातार दस साल से अध्यक्ष रहते हैं और जिस वक्त देहांत हुआ उनका तब भी वो प्रेसिडेंट थे जिला कांग्रेस कमेटी के।
जी जी। जी। ज़िले के।
तो मेरे याद है कि इतनी इतनी बड़ी से टिकटों में एक तरफा कम होती है, नहीं तो हमेशा टिकट बंटवारे से होते हैं।
जी जी। जी जी। जी।
तो ऐसा उनका चरित्र और उनकी निष्ठा और उनका कद था कि उनका ये था।
जी। जी जी। उनका आखिरी चुनाव खतौली से रहा उन्नीस सौ उनहत्तर में।
हाँ जी, उन्नीस सौ उनहत्तर में वो खतौली से लड़े और उनके सामने बी के लिए भारतीय क्रांति दल या कह कहलाती थी, वीरेंद्र वर्मा खुद चुनाव लड़े और बहुत नैरो मार्जिन से हारे थे, जबकि टोटल बूथ कैप्चरिंग था पूरे ज़िले में, बल्कि पश्चिम उत्तर प्रदेश में एक तरफा चुनाव थे, टोटल कैप्चरिंग था।
जी जी। जी। जी जी। जी जी। जी जी। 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 जी जी जी। तो बूथ का बूथ कैप्चरिंग का ज़ोर था पहले?
हैं?
बूथ कैप्चरिंग का ज़ोर था पहले?
अरे साहब, बूथ कैप्चरिंग का जो आप पूछिए नहीं, गांव में जाना मुश्किल हो जाया करता था।
जी।
बूथ कैप्चरिंग का बहुत जोर था और बूथ कैप्चरिंग की वजह से 99 शायद सीट चरण सिंह ने जीती थी शायद 99 यूपी में।
जी। जी। जी जी।
हाँ जी।
जी जी। तो वो आपने आपका पहला चुनाव कौन सा था? कब आपने पहला चुनाव लड़ा?
1974 में बहुगुणा जी सीएम थे
जी।
और कमलापति त्रिपाठी जी को पीएसी रिवोल्ट के बाद केंद्र में ले लिया था और इनको मुख्यमंत्री बनाया था।
जी।
74 में अनलकीली मेरा टिकट मुजफ्फरनगर से कट गया था।
जी।
फिर 77 में मैं चुनाव खतौली से लड़ा था उन्नीस सौ सतहत्तर में, और वीरेंद्र वर्मा भी कांग्रेस से लड़े थे।
जी। जी। जी।
हम सब लोग हार गए थे सेवेंटी सेवन में, सब सारे कांग्रेसी हार गए, आठ हो गया आठों सीट।
जी। जी जी। जी जी।
ये हाँ।
तो आपके सामने तो लक्ष्मण सिंह जीते थे जो बागपत के रहने वाले थे शायद।
हाँ, मेरे सामने तीन बार, एक बार लक्ष्मण सिंह सतहत्तर में, एटी नाइन में मुफ्ती मोहम्मद सईद
जब आपने लोकसभा का चुनाव लड़ा था।
हाँ, लोकसभा में एटी नाइन में और सुधीर बालियान नाइन्टी वन में तीनों जीते और तीनों मंत्री बने।
जी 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 जी।
मेरे सामने जो लड़ाई।
तो राजनीति का आपने लंबा दौर देखा है राजनीति का आपने क्या फ़र्क महसूस करते हैं आप? पहले किस तरह के लोग राजनीति करते थे और अब किस तरह की?
अब मैं तो राजनीति का अभी अमर उजाला ने ही चंद दिन पहले निकाला था कि हमारे पिताजी मंडी जब विधायक थे तीन बार के विधायक मंडी नई मंडी में हमारा मकान था वहाँ से चरथावल अड्डे तक पैदल जाते थे।
जी।
मैं कहा जी आप विधायक हो ऐसा क्यों करे पहले? कहने कि भाई स्वास्थ्य भी बनता है लोगों से संपर्क भी होता है। और ये देखिए आपके अमर उजाला नहीं खा नहीं नहीं ही निकाला है। हमारे पिताजी विधायक होने के बावजूद अब चरथावल मकान से हमारे फार्म पर तीन किलोमीटर पैदल नौकरों के लिए खाना लेके जाते हैं जो विधायक थे। और आज के विधायक तो आप क्षमा करेंगे बुरा मत मानना अदरवाइज़ मत लेना। शीशा चढ़ा के उतारता भी नहीं देखता भी नहीं किसी की तरफ़ मैं इसी संदर्भ में एक बात और बताऊँ।
जी जी जी। जी।
एक बार कमलापति जी मुख्यमंत्री थे। मैं और वो क्योंकि मेरा मेरे परिवार का बहुगुणा जी से और कमलापति जी से बड़ा नज़दीक का संबंध पारिवारिक से मैं और वो मुख्यमंत्री होते हुए उनकी गाड़ी में कहीं लखनऊ में जा रहे थे सामने से बनारस के एक ईश्वर शरण सिंह भाई जी कहलाते थे भूमिहार थे।
जी जी।
वो एमएलसी भी रहे बाद में वो दिखाई दे के उन्होंने गाड़ी वापस की और गाड़ी में रोक के उनके पास गए बात करके उन गाड़ी में बैठाया और साथ लेके गए। आज वो बात कहाँ है?
जी जी।
आज तो एम पी एम एल की गाड़ी नहीं रोकता परिचित को देख के भी नहीं रोकता। तो ये फ़र्क तब किया रहा उसमें है नहीं।
जी जी जी। तो चुनाव के खर्च में भी बड़ा अंतर आया है।
हाँ बहुत अंतर है जी। मेरे ख्याल से बावन सत्तावन के चुनाव पाँच पाँच सात सात हज़ार में लड़े गए कुल।
जी जी।
ऐसे भी कैंडिडेट रहे हैं जो साइकिलों से चुनाव लड़े हैं और अब तो काफिला चलता है।
जी जी।
अब तो अभी मैं पढ़ रहा था आ, हमारे जो गठबंधन के उम्मीदवार इंडिया के लड़ रहे हैं मीरापुर से उनका काफिला गया उन्होंने मीटिंग की आठ दस गाड़ियों से थे तो अखबार में आया है तो बहुत फ़र्क है।
जी जी।
पैसे में भी बहुत फ़र्क है खर्चे में भी बहुत फ़र्क है गाड़ियों में भी बहुत फ़र्क है और आपस के व्यवहार और उसमें जो भी बहुत फ़र्क है।
जी। आपस का जो मान सम्मान है और जो व्यवहार है वो बदल गया।
हाँ सारा बदल गया।
जी जी।
मैं इस बारे में एक बात बताऊँ मेरे याद है सत्तावन के चुनाव में सड़सठ के चुनाव में उसके सिक्सटी नाइन में, में सड़सठ के चुनाव में सिक्सटी नाइन बावन सत्तावन सत्तावन के चुनाव की बात की याद है शायद मेरे। एक अमीरुद्दीन तूफानी हुआ करते थे। उनके पास सिक्योरिटी जमा करने के लिए पैसा नहीं था।
जी।
रिटर्निंग ऑफिस के यहाँ वो बोले हमारे पीछे भाई राजेंद्र मेरे पास सिक्योरिटी का पैसा, उनके सामने लड़ रहा था वो, उन्होंने उसकी सिक्योरिटी जमा की।
जी, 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 जी। हाँ, अपने विपक्षी उम्मीदवार की सिक्योरिटी राशि जमा की।
एक बात और बताऊं मैं आपको, 1971 का किस्सा है
जी। बल बजन कोई बात जी।
ये और सुन ले आप, बहुत मज़ेदार बात है।
हाँ जी, हाँ जी।
71 में हमारे यहाँ से शफकत जंग शफकत जंग चुनाव लड़ते थे कैराना से, विजयपाल सिंह यहाँ से लड़े थे।
जी जी बिल्कुल सही।
शफकत जंग में इसी मकान में पुरानी कोठी थी, यहीं पर रहा करते थे।
जी जी।
यही सब उनका इलेक्शन कैंपेन चला रही है। सुबह को पर्चा भरा जाना था।
जी जी।
पाँच सौ रुपये सिक्योरिटी थी उन दिनों।
जी जी जी।
मदन त्यागी और सज्जन पाँच सौ रुपये का इंतजाम नहीं था शफकत जंग के पास। वो लछेड़ा एक गांव है, वहाँ पर एक जाट परिवार से उसकी मदन त्यागी की दोस्ती, वहाँ से गया, पाँच सौ रुपये सिक्योरिटी के लेकर आया, तब जमा करे।
जी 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 जी।
मैंने कहा भाई तुम मेरे से ले लेते, वहाँ तुम लछेड़े गए।
जी, जी।
तो जो उम्मीदवार था उसमें पाँच सौ रुपये नहीं थे, माफ़ करना, जमाना जमा करने के।
जी जी। जी जी।
आज वो नहीं है, न मदन त्यागी है, न शफकत जंग है।
जी जी जी।
तो आप ये दो किस्से मैंने आपको सुनाए।
जी
और
जी। और एक और चीज़ है कि आपको क्या लगता है कि हमारा जो मुजफ्फरनगर ज़िला है, पहले यहाँ की राजनीति में ऐसे लोग पैदा ऐसे लोग रहे हैं जिनका केंद्र में और प्रदेश की राजनीति में पूरा हस्तक्षेप था।
ठीक है।
और अब क्या आपको महसूस है, लग रहा है कि ऐसे ऐसा नहीं? कांग्रेस में बड़े नाम हुए हैं, अजीत प्रसाद जैन आपने बताया प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं।
कौन?
जैन साहब प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं।
हाँ, अजीत प्रसाद जैन।
जी जी जी। वो भी मुजफ्फरनगर से चुनाव लड़े थे।
हैं?
मुजफ्फरनगर से चुनाव लड़े थे।
हाँ, लोकसभा का लड़े हाँ।
जी जी। और आपके पिताजी रहे हैं प्रदेश और केंद्र की राजनीति में लगातार उनका हस्तक्षेप।
हाँ। बहुत हस्तक्षेप।
जी जी। अब यहाँ की राजनीति में क्या बदलाव आप महसूस कर रहे हैं?
अब तो वास्तव में हस्तक्षेप हस्तक्षेप नहीं है।
कांग्रेस कांग्रेस का इतना जी जी जी।
कांग्रेस में भी नहीं है। भाई पहले तो चाहे तो नेहरू जी का ज़माना रहा हो, इंदिरा जी का रहा हो या राजीव जी का रहा हो।
जी जी। जी।
इंदिरा जी का, राजीव जी का तो मैंने भी देखा है।
जी जी।
बाई नेम बाई फेस वो हमको बुलाते थे और बात करते थे।
जी जी। जी जी।
अब वो बात नहीं।
जी।
जी।
वो चेंज हो गया पैटर्न सारे का सारा।
जी जी। जी जी।
या तो उसमें कह दो कि नेहरू परिवार की सिक्योरिटी का ज़्यादा सवाल हो गया।
मसला आ गया। जी जी।
तब आठवें दिन दरबार लगता था, कंप्लेंट सुनी जाती थी, अब वो बात ख़त्म हो गई।
जी जी। जी जी।
तो लिहाजा
कम्युनिकेशन ख़त्म हुआ है दिल्ली के बीच में और नेताओं के बीच में।
हाँ अब वो कम्युनिकेशन जब ख़त्म हुआ है तो ना तो उनको हालात का पता लगता और ना हस्तक्षेप रहा।
जी जी जी। जी जी जी।
तब तो जब डायरेक्ट मिले तो हस्तक्षेप रहता था।
जी जी।
अब वो मैं आपसे बताऊं कि हमारा वीरेंद्र वर्मा जी का यहाँ ऐसे रहता था,
हाँ हाँ जी हाँ
कांग्रेस कमेटी को कार मिली जीप,
जी जी।
वो जीप वीरेंद्र वर्मा जी ने हमसे मांगी, हमने उनको नहीं दी।
जी। जी।
ये शिकायत उन्होंने इंदिरा जी से की, ये वास्तविक।
जी।
इंदिरा जी मुझसे बोली त्यागी जी तो वो वीरेंद्र वर्मा आते हैं, वो आपकी बहुत शिकायत करते वो गाड़ी उन्हें। मैंने कहा जी गाड़ी की चाबी आप ले दो, वीरेंद्र वर्मा को आप ले।
हाँ जी।
तो जब ऐसा हुआ करता था, इंदिरा गांधी क्या शख्सियत थी और एक जीप की बात कर रही है, तो ये अब कितना चेंज है अब आप देख लें।
जी। हाँ हाँ जी हाँ हाँ जी हाँ जी जी। अभी हरियाणा में चुनाव हुए हैं और हरियाणा में अभी चुनाव है हरियाणा में, तो कांग्रेस जितने सर्वे थे सब कह रहे थे कि कांग्रेस की सरकार बनेगी, लेकिन सरकार नहीं बनी।
हैं? हाँ हाँ हाँ।
क्या वजह लगती है आपको?
भाई मुझको तो पत्रकार महोदय आपको ज़्यादा जानकारी इन बारों में होती है और आपका हस्तक्षेप भी ज़्यादा रहता है, हमसे ज़्यादा तो इस बारे में आपको कैलकुलेट ज़्यादा कर सकते हैं। लेकिन मेरा तो ये ख्याल है कि वहाँ पर आम आदमी से पार्टी से समझौता करना चाहिए था, वो शायद हुड्डा जी ने नहीं होने दिया।
जी। नहीं।
और हुड्डा जी को हम अनफॉर्चुनेटली ना तो शैलजा और ना सुरजेवाला कोऑपरेट कर पाए, तो बहुत नैरो मार्जिन से पॉइंट वन से कम से भी है।
जी। जी जी।
तो अगर ये दोनों बात ठीक हो जाती तो पासा बिल्कुल पलटा हुआ था जी, ये लगता है मुझे तो।
तो जी। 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 हमारे साथ थे आनंद प्रकाश त्यागी जी, मुजफ्फरनगर की राजनीति में बड़ा नाम रहे हैं। इनके पिता श्री राजेंद्र दत्त त्यागी जी ने चार चुनाव लड़े, तीन बार वो विधायक रहे और खुद आनंद प्रकाश त्यागी जी ने तीन चुनाव जिले में लड़े हैं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।